तो यह देखे गाईस हमने गोवी चिली कितना अच्छा बना करते हैं और देखें कितना अच्छा और गाड़ा हम लोका बना हुआ है तो चलिए हम अपना गोवी चिली बनाना इस्टार्ट करते हैं अपने परिवार का ध्यान रख रहे हैं तो चलिए वीडियो इस्टार्ट करते हैं वीडियो पूसंद आगा तो लाइक करेंगा चैनल को सब्सक्राइब करके जाएगा यह देखे हमने गोवी लिया था और यहां पर हमने पानी लिया है तो हमने आदा केजी गोवी लिया था तो यहां पर हम दो कप पानी लिया है पानी में उबाला गया है तो यह अपना गोवी डाल देते हैं और गोवी को हलका से हम पका लेंगे ज्यादा हमें नहीं पकाना ह दस से बीस परशेंट पका लेंगे ताकि इसमें के जो कीड़ा उगर होंगे वह भी बाहर निकल जाएंगे हमारा गोवी है जो हल्का सोप्ट हो जाएगा इसे निकाल के छननी में च्छान लिया है आप किसी तरह का एक बरतन का उप्योग करके से च्छान लीजिए और यहां दालेंगे एक छोटी चमच कर पौड़ आप ज्यादा तीका खाना छाहते हैं पाढ़र बढ़ा सकते हैं और यहां पर दालते हैं एक छोटी चमच अध्रकसुल का पेष्ट और इसमें डालेंगे नमक थोड़ा से डालेंगे क्यूंकि हमने आंसमें अभी नमक होता आपको तो नमक का थोड़ा ही इस्तिमाल करेंगे और इस सब को अच्छे से मिक्स करेंगे पानी डाल के धीरे-धीरे मिक्स करते जाएंगे इसका हम एक अच्छा सा बेटर बना के त्यार कर लेंगे बिल्कुल ना पतला ना ज्यादा गाणा मपको दिखाते हैं तो हमने यहां पर अच्छे हीट पर जरम हो गया है तो इसमें मेकेग करके अपने गोवी को तल लेते हैं क्योंकि हमें गोवी को फ्राइब करना रहता है चिली बनाने के लिए और इस तरह से बना के तयार करेंगा तो गोवी चिली बहुत ही पसंद आएगा सब को खाने में और बहुत ही अच अच्छे हम आज पर एक मिनट से भी कमने यह अच्छे से शिख जाता है और इससे निकाल लेते हैं निकाल के बाकी बचे हुए को भी तल लेते हैं तो यह पर हमने यह थोड़ा से तेल रखा हुआ है इस तेल को कम कर लेंगे और यहाँ पर चलिए देखते हैं चली बनाने क करा मेहत कर लिया यहां पर हम ने एक सिम्ला मिर्च को बारे की काट निया है और यहां पर थोड़ा सा अध्रकक्रान हम lorsqu प्याß हुआ है प्याज लिया हुआ हुआ है अध्रकर ट्र activation का इस में चमिन nay होता है तर यहां पर दूग का में यहां भूलेक्टे चल्ली कोने कच्चापन में अच्छा स्वाद आता है इस लिए हलका ही पकाएंगे और यहां पर हमने सोस का इस्तिमाल किया और यहां पर हम दिखी डालते हैं हलका सम आपको दिखाते हैं विनेगर एक छोटी चमच आप सोस अपने अनुसार सेजवान चटनी आपके पास सोभी डाल सकते हैं और यहां पर हमने टोमाटो केचप डाल दिया दो बड़े चमच भरके तो आप कम ज्यादा कर लिजिएगा ज्यादा म ईसको अच्छे से पहले मिक्स कर लिएं को पकाना नहीं रहता है और यहां पर हमने च्थोटी चमच कॉणफ्लोर लिया है औरें समय को पानी में ढाल के फनाफिक होता है ग्व्रेव क і तो व — अच्छा वने अतिक और शुद्धू का पद्लोर को पहली के और देखिए नाल देते हैं इसने एक कप पाने डाला था इस को अधाल के इस वाल लिया था उसके बाद हम ने यह खून फलोड दाल दिए और दीखिए कॉन फलोड डालते ही यह कितनी जल्दी थीख हो जाएगा हमारे ग्रेवी अब इसमें आपना जो गोवी को तल के रखे थे उसको और हम आपको इसको सर्व करके दिखाते हैं कि हमारा गोवी चिल्ली कितना अच्छा पर्फेक्ट बद्धी तयार हुआ है बिल्कुल जो हम लोग मरके ठेला यारे स्टूजन्ट तोगरा में खाते हैं वह ऐसा बनके घर पर हम तयार हुआ नमक कर शक्ते हैं और येहां पर हमने हल्का सा नमक का इस्तिमाल किया है बोगत ही कम नमक इसका इस्तिमाल की है तो ठोड़ा सा नमक डाल लीजिए और आप स्वारियों ऊथ पीनी भी झोड़ी से डाल सकते हैं पर तों हम आपorder सब्सक्राइब आप poi दो हमें अच्छा या स Creates अन्य पराठरी एप यूज़े लगता है। जरूर चैर करें कि तों आपको क्या जरूर बताएं हैं किया ल voting रोचना कीशा thing aie जो पीछे सावा जाता है उसी आपको वीडियो मेरा पसंद आयोगा तो वीडियो को लाइक करिए गया ज्यादा ज्यादा सेर करिएगा और चैनल सस्क्राइब करेगा मिलते हैं इस वीडियो में बाए बाए गए